हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टिरोन चैनल डेली स्टॉक तो यहाँ पर आज हम बात करने वाले इंटरेक्टिव फाइनेशल सर्विसेज लिमिटेड कंपनी के बारे में कंपनी के क्या विज्दस प्रॉस्पेक्ट है, विज्दस कंपनी क्या कारोबार है तो उन सब चीजों को ज जो कि जिसका जो कमपनी का बिजनस सग्मेंटेशन है, वो यहाँ पर अंगेज़ है इन बिजनस ओफ नॉन डिपोजटिटरी क्रेडिट का इंटरमीडिशन मतलब क्या हो गया, कि यहाँ पर यदिस दिपोजटिटरी तो आपको पता है कि यहाँ पर उनके बीना इडिस जो की चैनलोगी दरेफन सॉलूशन और रिएटेड इसस अक्रौस अग्रहो हो ग्माग दनस पातरि है। क्या काम है कि इस company या market cap के बात करो तो यहापर 4.02 करोण का ही इस company का market capitalization है जो कि यहापर मैं बताता कि यह company small cap stock है है उसे के साथ साथ में इस company का जो share value है वो है 10 रुपे और यहापर beta stand करता है 0.16 जो कि यहापर मैं बताता कि यहापर अगर indices के अंदर 1% का momentum देखने को मिलता है तो इस share के अंदर भी upon and average business पर 0.16% का momentum देखने को मिल सकता है currency industry का यहापर जो price to earning के निकल कराता है वो है 55.76 अगर उसके मकाबले अगर हम इस share को compare करें तो एक अच्छे कासे price to earning को मिल रही है तो यहापर book value के बारे बात कि अगर company financials के उपर बात करते हैं 2018-90, 2020-2021 2018-19 के अंदर company यहापर revenue profitability काफी अच्छी जो है देखने को मिली थी but 2020-2021 के अंदर इतना ज़्या revenue profitability आपको बढ़ते हो देखने को नहीं मिल रही है although 2020 अगर हम यहापर 2021 को compare करें तो यहापर company ने पिछले quarter में किस तरह का performance किया है उसके उपर भी हम यहापर जरूर फूकस करने वाले हैं but the first thing comes first is shareholding pattern अगर हम यहापर इस company आपर compare करते हैं तो यहापर company के अंदर promoter का investment is 27.78% percentage जो कि आपर हमें बताता की company के जो investment एक company पूद के प्रमोटर्स है उन लोगों द्वारा जो है सिफ यहापर company 8 क्रोण के market capitalization के ओपर यहापर company का जो इनिवेश है वो ज्यादा कुछ देखने को नहीं मिल रहा है ड़िशिप 2 या 3-4 गोड का जो दो दो या धाई को को जो investment है वो ही यहापर company प्रमोटर्स द्वारा किया गया हुआ है बाके का जो investment है वो यहापर public मतला आप जैसे और मेरी जैसे रिटल के लिए investors होते हैं उन लोगों द्वारा किया गया हुआ है तो the next thing is company revenue statement अगर हम यहापर company revenue statement को compare company total income as well as total profitability company net profitability यहापर हमें अभी के लिए देखने को नहीं मिल रहा है और सेप्टेंबर 2021 के लिए यहापर total income generate किया है 1 crore का और उसके ओपर company ने एक भी रुपय का net profit नहीं कमाया है बट although मुझे ऐसा percentage लेता है कि यहापर company ने 30 lakh 20 lakh यहापर 15 lakh यह आसपास भी यह company ने जो नतीजे है वो दिखाए होंगे बट यहापर हाला कि देखने को हमें नहीं मिल रहा है सो नेक्स तिंग इस तो रिटन रिटन रिशो तो रिटन रिटन रिशो को कमबेल पर रहे हैं तो वो था इस company का मार्च 2019 के अंदर 14.91 परसेंटेज मार्च 2020 के अंदर 3.21 परसेंटेज एस वरेस मार्च 2021 के अंदर 9.25 के percentage फॉर्म में company का आरूई परसेंटेज देखने को मिल रहा है तो यहाँ पर जो company का आरूई percentage वह पर प्रिशनेटेज को मिल रहा है परसेंटेज मार्च 2020 के अंदर 4.41 परसेंटेज मार्च 2021 के अंदर 13.44 परसेंट का आरूई परसेंटेज देखने को मिल रहा है तो यह जो चीज है वो भी हाँ पर आपको जो है consider ज़रूर करनी पड़ी गी and the next thing is company के ROA परसेंट sorry for a disturbance I guess yes हाँ so company के अगर यहाँ पर हम ROA परसेंटेज देखने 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 तो यह हमें बता था कि company के पर मार्केट में जितना भी asset base available है उसके अपर यहाँ पर company ELE business पर कितना प्रसेंट प्रॉफिट कमाती है तो वो था इस company का March 2019 के अंदर 14.08% March 2020 के अंदर 3.14% और March 2021 के अंदर 9.18% का ROA परसेंटेज देखने को मिल रहा है and the last thing is जो यहाँ पर हम company के बार में consider करने वाले है वो यह company का leverage ratios तो company आपर debt to EPD के माध्या से लेके तो company आपर debt free है हाला कि आपर company का market size यतना कम है so I don't personally think कि यहाँ पर company को debt मिलेगा या फिर चाहेगी तो भी मिलना को आप मुश्किल हो सकता है company के interest coverage ratio percentage जो कि आप रहा हम गदा कि company की capacity market में interest pay करने की तो तो capacity होती है वो यहाँ पर हम बताते है company के interest coverage ratio percentage में तो यह भी जो है हमें काफी अची तरह से बढ़ते वह देख में मिल रहा है but I don't personally think कि यहाँ पर यह company ने जो interest payment करने की जो company's capacity यह दादा इतनी सुदर्द हो कि देख भी को मिल रही है company के जितना भी market capitation के साथ से अगर हम यहाँ पर comparison करें तो and the last thing is company के market price so currently यहाँ पर 13.33 that is 4.96% की तेज़ी के साथ में यहाँ पर close ज़रूर हुआ है यह शह है so यहाँ पर market prospect के साथ से बात के तो share कि तेज़ी यहाँ पर काफी अच्छी तरह की से यहाँ बढ़त यहाँ पर हमें आसन से देखने को मिल सकते है current market situation के हिसाब से although यहाँ पर stop loss maintain करना हो तो यहाँ पर आप 12.5 था stop loss लगा के आपर maintain कर सकते हो technical basis पर but fundamental basis के यहाँ पर investment की advice नहीं दी जाएगी because इसका company market cap कम है liquidity कम है तो यहाँ पर जो है accordingly जैसे जैसे लोगों के mindset होंगे उसकी प्राइस करना जो है fluctuation आपको देखने को मिल सकते हैं so hope करता हूँ कि आपको interactive financial service limited company का यहाँ पर हमने जिसले challenges किया वो यहाँ पर आपको अच्छे से बता चल गया होगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक, शेर और माइच्छाल को सब्सक्राइ अगर यहाँ पर आपको कोई query हो या फिर कोई doubt हो related to the stock यहाँ पर आप हमें definitely पूछ सकते हो, so thank you